हेलो एवरीवन, हम देख रहे हैं रीट एग्जाम के लिए प्रश्नोत्तर। पहले उन मित्रों को बधाई जिन्होंने रीट एग्जाम का प्रथम पेपर पास किया है। जो दोस्त इस एग्जाम में सफल नहीं हो पाए वो दोस्त निराश न हो, दोगुनी एनर्जी के साथ भविष्य में आने वाले एग्जाम की तैयारी करें। मेहनत करने वाले व्यक्ति को एक न एक दिन सफलता अवश्य मिलती है। दोस्त, आज मैं आपके सामने राजस्थान इतिहास का जो टॉपिक लेकर आया हूं वो टॉपिक है आपका गुर्जर प्रतिहार वंश। गुर्जर प्रतिहार वंश से संबंधित टॉप 65 क्वेश्चन लेकर आया हूं। ये सारे क्वेश्चन आपके रीट लेवल प्रथम, रीट लेवल सेकंड दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसके अलावा यह rpsc ग्रेड 2nd के प्रथम पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसमें आपके सिलेबस अकॉर्डिंग गुर्जर प्रतिहार वंश पूरा टॉपिक के सारे क्वेश्चन मैंने शामिल किए हैं। आप सभी वीडियो को पूरा देखें, वीडियो के अंत तक मेरे साथ आप बने रहें। सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी तथा rpsc के पैटर्न के आधार पर ही प्रश्नोत्तर तैयार किए हैं। नमस्कार, मैं राजेंद्र सभी का स्वागत करता हूं Kalam Civil Service YouTube channel में। सारे दोस्त वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों तक शेयर कर दें। जो नए मित्र जुड़े हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। क्वेश्चनों की श्रृंखला से पहले मैंने जो इससे पहले जो क्लास हुई थी उसमें मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, वे धातुएं जो रासायनिक रूप से अधातु और धातु दोनों की तरह व्यवहार करती है क्या कहलाती है दोस्तों? वो कहलाती है आपका मेटलॉइड्स कहलाती है। क्या कहलाती है? डी नंबर आंसर हो जाएगा आपका सही, मेटलॉइड्स कहलाती है दोस्तों। चलते हैं पहले क्वेश्चन तरफ। कन्नौज के गुर्जर प्रतिहार वंश की शक्ति किस शासन के समय अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची थी दोस्तों? जो कन्नौज के गुर्जर प्रतिहार वंश थे उसका पूछा गया है कौन सा शासक था जिसके समय पर यह सबसे ऊंचाई पर पहुंची थी दोस्तों? तो वो आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा? वो आपका सही हो जाएगा मिहिर भोज दोस्तों, मिहिर भोज आपका सही हो जाएगा। 836 में इन्होंने कार्यभार संभाला था। उपाधि की बात कर लेते हैं तो आदि वराह की उपाधि है दोस्तों, जिसे विष्णु का प्रतीक भी कहा जाता है। प्रभास भी इनकी उपाधि थी। इन्होंने भगवती देवी का मंदिर का निर्माण करवाया उज्जैन के अंदर, और ग्वालियर प्रशस्ति की रचना भी यही करवाने वाले थे मिहिर भोज सर। मिहिर भोज से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने सारे शामिल कर लिए हैं दोस्तों। जो वीडियो, जो वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। कन्नौज में प्रतिहार वंश के शासक की नींव रखने वाला कौन था दोस्तों? कन्नौज में प्रतिहार वंश के शासन की नींव रखने वाला पूछा गया आपसे, तो कौन था दोस्त? वो हो जाएगा आपका नागभट्ट प्रथम हो जाएगा। कौन हो जाएगा? नागभट्ट प्रथम हो जाएगा। गुर्जर प्रतिहारों का वास्तविक संस्थापक पूछा जाए तो नागभट्ट प्रथम ही है दोस्तों। 730 से लेकर 760 तक ये इनका शासनकाल रहता है। ये राजधानी मेड़ता तथा उज्जैन को बनाते हैं। इसके बाद ये राजधानी भीनमाल जालोर को भी बनाते हैं दोस्तों नागभट्ट प्रथम।
प्रतिहार वंश के नींव रखने वाले थे। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। प्रतिहार शासन का ककुक राजा बाहु के उत्तराधिकारी ने निम्न में से कौन सा शिलालेख उत्कीर्ण करवाया दोस्तों? कौन सा शिलालेख उत्कीर्ण करवाया था ककू राजा ने? तो वो करवाया था आपका घटियाला शिलालेख। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है शिलालेख से, तो घटियाला शिलालेख हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका? घटियाला शिलालेख हो जाएगा। अगले क्वेश्चन से बढ़ते हैं। प्रतिहार शासक नागभट द्वितीय ने किस शासक को पराजित कर परम भट्टारक महाराजा धीराज परमेश्वर परमेश्वर की उपाधि धारण करी थी दोस्तों? नागभट द्वितीय से पूछा गया ये क्वेश्चन है आपका। 805 से लेकर 833 तक वो शासन करते हैं। इनकी उपाधि तो महाराजा धीराज की उपाधि है। इनका समय जो गुर्जर प्रतिहारों का स्वर्ण काल माना जाता है दोस्तों। किसका समय? नागभट सेकंड का समय, याद रखिएगा। तो वो पूछा गया महाराजा धीराज परमेश्वर की उपाधि है वो किसको हरा के ली गई थी दोस्तों? तो वो हराने वो व्यक्ति था धर्मपाल सेन, बंगाल वाले को हराया था। मंडोर के गुर्जर प्रतिहार वंश का मूल पुरुष कौन था दोस्तों? मूल पुरुष आपसे पूछा जाए तो आपको लगा देना हरिश्चंद्र, और वास्तविक संस्थापक पूछे आपसे तो लगाना नागभट प्रथम। याद करिए लीजिएगा, गुर्जर प्रतिहार का मूल पुरुष या आदि पुरुष कौन है? हरिश्चंद्र। 620 ईस्वी में मंडोर जोधपुर में ये इस वंश की स्थापना करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता आपके लिहाज से, एग्जाम के लिहाज से दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। नंदीपुर भड़ोच के गुर्जर प्रतिहार राजा के संस्थापक कौन थे दोस्तों? कौन था संस्थापक मंदर नंदीपुर भड़ोच के गुर्जर प्रतिहार? तो वो हो जाएगा दत्त प्रथम था दोस्तों। कौन था? दत्त प्रथम हो जाएगा आपका आंसर। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। किस गुर्जर प्रतिहार शासक ने कन्नौज को अपने राज्य की राजधानी बनाया दोस्तों? कौन था गुर्जर प्रतिहार जिसने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया दोस्तों? तो वो हो जाएगा नागभट सेकंड हो जाएगा। कौन हो जाएगा आपका? नागभट नागभट सेकंड हो जाएगा, जिनको कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया था दोस्तों। मंडोर जोधपुर का शिलालेख आठ सौ सैंतीस ईस्वी किस प्रतिहार शासक के समय उत्कीर्ण करवाया गया दोस्तों? जो जोधपुर का जो शिलालेख मंडोर जोधपुर शिलालेख था वो उत्कीर्ण किस शासक ने करवाया था? तो वो करवाया था राजा बाउक ने करवाया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता आपके लिए। तो वो कौन था करवाने वाला? वो था आपका राजा बाउक। लगा लीजिएगा, पहला ऑप्शन आपके लिए राइट हो जाएगा, राजा बाउक था, याद करिएगा। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। निम्न में से किस शिलालेख में प्रतिहारों को गुर्जर कहा गया दोस्तों? कौन सा शिलालेख है जिसमें प्रतिहारों को गुर्जर कहा जाता है, जिसकी वजह से गुर्जर प्रतिहार हो गई है? तो कौन सा शिलालेख है वो? नील नीलगुंड नील व देवली शिलालेख, राधनपुर व खजुराहो शिलालेख, कुराड़ शिलालेख में राजौरगढ़ लेख। तो ये सारे शिलालेख हैं जिसके अंदर क्या कहा गया है? प्रतिहारों को गुर्जर कहा गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर, मंडोर के प्रतिहार वंश से संबंधित प्रारंभिक शासक का नाम बताइएगा आप। तो मंडोर के प्रतिहार वंश से संबंधित पहला राजा पूछा गया आपसे, तो पहला राजा हो जाएगा आपका नागभट प्रथम हो जाएगा दोस्तों। कौन हो जाएगा? नागभट प्रथम हो जाएगा।
नागभट प्रथम निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित है दोस्तों? नागभट प्रथम किस राजवंश से संबंधित है? तो अभी हम जिस टॉपिक की बात कर रहे हैं उसी टॉपिक से ये संबंधित है, तो गुर्जर प्रतिहार आ जाएगा आपका। ये टॉपिक थोड़ा सा हार्ड पड़ता है दोस्तों, और बार बार इसको क्वेश्चनों को रिपीट करते हैं तो ये क्वेश्चन ज्यादा सरल लगने लग जाते हैं, टॉपिक हमें सरल लगना शुरू हो जाता है। तो अगला क्वेश्चन तरफ बढ़, यदि क्वेश्चनों का स्तर अच्छा लग रहा है दोस्त तो ये वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो नए दोस्त जुड़े हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, ओसिया जोधपुर में महावीर स्वामी को समर्पित जैन मंदिर का निर्माण किस राजा के काल में हुआ दोस्तों? ओसिया के अंदर जो जैन मंदिर का निर्माण हुआ है उससे पूछा गया आपसे, तो वो किसके समय होता है दोस्तों? वो होता है आपके किसके? वत्सराज प्रथम के समय दोस्तों। वत्सराज प्रथम की उपाधि की बात कर लेता हूं, वो है रणहस्तिन है दोस्तों। कौन है? रणहस्तिन। युद्ध में हाथी के समान शक्तिशाली इसका अर्थ हो जाता है। ओसिया में सूर्य मंदिर का निर्माण, महावीर मंदिर का निर्माण, तो जोधपुर ओसिया में महावीर स्वामी का जो जैन मंदिर है वो किस राजा काल में आपका सही हो जाएगा? कौन सा? वत्सराज प्रतिहार हो जाएगा आपका, पहला ही आंसर सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इतिहासकार आर सी मजूमदार के अनुसार गुर्जर प्रतिहार ने अपनी कितनी शताब्दी तक अरब आक्रमणकारियों के लिए बाधा का काम किया दोस्तों? जो अरब आक्रमणकारी आते थे, अरब जो आक्रमणकारी आते थे उनके लिए बाधा के रूप में कौन सा काम, कौन सा जो शताब्दी होती है वो करते हैं दोस्तों? तो मजूमदार के अनुसार तो वो जो शताब्दी हो जाएगी आपकी कौन सी हो जाएगी? छठी शताब्दी, शताब्दी से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक ये डटे रहते हैं दोस्तों। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा सी सही हो जाएगा। आठवीं से दसवीं शताब्दी तक राजस्थान में किस राजपूत वंश का वर्चस्व रहा दोस्तों? कौन से राजपूत वंश का वर्चस्व रहा? तो वो भी कौन सा हो जाएगा हमारा? प्रतिहार वंश हो जाएगा दोस्तों। तो बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठवीं से दसवीं शताब्दी तक राजस्थान में राजपूत वंश का कौन सा है? प्रतिहार वंश का वर्चस्व रहता है दोस्तों। मंडोर के प्रतिहार माने जाते हैं, क्या माने जाते हैं मंडोर के प्रतिहार? क्षत्रिय माने जाते हैं, वैश्य माने जाते हैं, शूद्र या ब्राह्मण दोस्तों? तो ये मंडोर के जो प्रतिहार थे ये क्षत्रिय माने जाते हैं दोस्तों। क्या माने जाते हैं? क्षत्रिय माने जाते हैं। याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके लिए। कन्नौज पर अधिकार हेतु चले त्रिपक्षीय युद्ध में राजपुताना के किस वंश के शासकों ने भाग लिया दोस्तों? कन्नौज पर जब अधिकार करने के लिए तीन साइड से युद्ध होता है, तीन तरफ से युद्ध होता है, तो कौन से वंश के शासकों ने भाग लिया? तो वो भी आपका क्या हो जाएगा? वो भी आपका हो जाएगा गुर्जर प्रतिहार हो जाएगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन से बढ़ते हैं। भोज, मिहिर भोज जिसे कहते हैं, किस वंश का शासक था दोस्तों? किस वंश का शासक था? सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार एग्जाम में एग्जाम में ये पूछ लिए जाते हैं। तो वो गुर्जर प्रतिहार, मिहिर भोज का संबंध गुर्जर प्रतिहार से संबंध हो जाता है आपका।
राजस्थान में प्रतिहार वंश के संस्थापक हरिश्चंद्र की राजधानी कौन सी थी दोस्तों? बताइएगा राजधानी कौन सी थी हरिश्चंद्र की राजधानी पूछा गया आपसे, तो वो राजधानी कौन सी हो जाएगी? वो राजधानी हो जाएगी मंडोर राजधानी हो जाएगी। कौन हो जाएगी? मंडोर हो जाएगी। जो संस्थापक गुर्जर प्रतिहार का वास्तविक संस्थापक पूछा जाए तो नागभट प्रथम, और मूल पुरुष पूछा जाए या आदि पुरुष पूछा जाए तो हरिश्चंद्र हो जाएगा आपका। इन्होंने जो राजधानी बनाई थी हरिश्चंद्र जी ने, वो मंडोर को बनाई थी दोस्तों, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं राजधानियों से। तो जोधपुर के निकट ओसिया में स्थित मंदिर समूह में किस राजवंश की देन है दोस्तों? तो किस राजवंश की देन हो जाएगी? वो भी हो जाएगी हमारे प्रतिहार वंश हो जाएंगे। किस गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक के समय त्रिगुणात्मक संघर्ष प्रारंभ हुआ दोस्तों? किसके समय पूछा हुआ, ये पूछा क्वेश्चन है कि जो त्रिगुणात्मक संघर्ष होता है वो किसके समय से प्रारंभ होता है दोस्तों? तो किसके समय से वो प्रारंभ हो जाता है? वो हो जाता है आपके वत्सराज के समय से प्रारंभ हो जाता है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके लिए। प्रतिहार शिला लेखों में पदाधिकारियों का किस रूप में उल्लेख किया गया है दोस्तों? किस रूप में? राजपुरुष, युवराज, मंत्री या रत्नी दोस्तों? तो वो हो जाएगा आपका राजपुरुष के रूप में उल्लेख किया गया है। तो पहला ही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किसके समय में वेनसांग या हवेनसांग या युवान चांग भी कहते हैं राजस्थान आया दोस्तों? किसके समय में यह राजस्थान आया था? हवान चांग। हवेनसांग ये चीनी यात्री था। क्या था ये? चीनी यात्री था। नीति का पंडित भी कहते हैं इन्हें, यात्रियों का राजकुमार भी कहते हैं दोस्तों। और नरभट्ट के लिए इन्होंने शब्द बोला था पेलो पेली शब्द। पेलो पेली का अर्थ ही शक्तिशाली होता है। ह्वेनसांग ने नरभट्ट के लिए शब्द बोले थे। और इनकी पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है जो एग्जाम में पूछा जाती है, सी यू की इनकी पुस्तक है। तो ये हमारा जो क्वेश्चन पूछा गया है ह्वेनसांग राजस्थान कब आया, किसके समय में आया था, तो दोस्तों वो आता है आपका हर्षवर्धन के समय ये राजस्थान आता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आपके लिए, ये सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय इतिहास में निम्न में से किस अवधि को राजपूत अवधि कहा जाता है दोस्तों? तो कौन सी अवधि है जिसे राजपूत अवधि भी कहा जाता है? तो वो हो जाएगी सातवीं शताब्दी से लगाकर बारहवीं सदी के बीच में इस अवधि को क्या माना जाता है? राजपूत अवधि भी माना जाता है। गुर्जर प्रतिहार वंश की मंडोर शाखा के किस शासक ने अपनी राजधानी मंडोर से मेड़ता बदली कर ली दोस्तों? कौन शासक था जिसने ये राजधानी चेंज किया दोस्तों? तो वो शासक था नागभट्ट। नागभट्ट कौन? नागभट्ट प्रथम था आपका, नागभट्ट प्रथम हो जाएगा, जिसने राजधानी कहाँ कर ली? मेड़ता, मंडोर से मेड़ता स्थापित कर ली थी दोस्तों। याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद उज्जैन को बना लेता है, भीनमाल को भी नागभट्ट प्रथम बनाता है दोस्तों। सात सौ तीस से सात सौ साठ तक इसका समय काल रहता है नागभट्ट प्रथम का।
निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार राजवंश की सैन्य शक्ति एवं समृद्धि का उल्लेख किया है दोस्तों? तो वो कौन था व्यक्ति जिन्होंने ये उल्लेख किया? तो वो व्यक्ति था सुलेमान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिएगा दोस्तों, ये भी आपके लिए एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा शासक गुर्जर प्रतिहार राजवंश से संबंधित नहीं है? दोस्तों इसमें पूछा गया है कौन सा जो शासक है वो गुर्जर प्रतिहार से संबंधित नहीं है, तो कौन सा है सर बताइएगा आप मुझे। तो नागभट द्वितीय ये भी है सर दो, और महेंद्रपाल ये भी है सर आपका गुर्जर प्रतिहार, देवपाल देवपाल भी है, तो कौन नहीं है? भरतर भट्ट प्रथम नहीं है दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान के प्रारंभिक मध्यकाल के राज्य में अक्षपटिक पटलिक की जिम्मेदारी थी, क्या जिम्मेदारी थी? ये मुख्य कोषपाल के रूप में काम करता था क्या ये, या मुख्य लेखाधिकारी के रूप में? तो इसकी जिम्मेवारी दोस्तों थी मुख्य लेखाधिकारी के रूप में ये काम करता था दोस्तों। तो मुख्य लेखाधिकारी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। व्रत कथा कोश के रचयिता हरिसेन किस प्रतिहार शासक के समकालीन थे दोस्तों? कौन से प्रतिहार शासक था जिसके समकालीन कौन थे? हरिसेन। तो कौन था दोस्तों? इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा विनायक पाल देव प्रथम हो जाएगा आपका आंसर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, प्रसिद्ध कवि व लेखक, प्रसिद्ध कवि भी हैं और लेखक भी है राजशेखर किस प्रतिहार शासक का गुरु था? अब ये पूछ लिया है आपसे राजशेखर से क्वेश्चन, और राजशेखर का संबंध कवि भी हैं लेखक भी हैं, याद कर लीजिएगा। इसका संबंध पूछा गया कौन से शासक के गुरु थे, तो वो आपका राइट आंसर हो जाएगा महेंद्र पाल प्रथम के क्या थे ये गुरु थे राजशेखर, लगा लीजिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। प्रतिहार शासक मिहिर भोज देव को किस ताम्रपत्र में प्रभास सूर्य की उपाधि से अलंकृत किया गया दोस्तों? हमने सबसे पहले बात करी है मिहिर भोज की, तो मिहिर भोज की मैंने उपाधि की बात करी थी, तो उपाधि जो इसकी थी एक तो आदिवराह थी और एक प्रभास थी दोस्तों। तो ये उपाधि किस ताम्रपत्र में ये लिखा हुआ है, इसकी उपाधि के बारे में जो जिक्र है, तो वो आपका आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा दौलतपुरा ताम्रपत्र है, जिसके अंदर क्या है, प्रभास सूर्य की उपाधि से अलंकृत है, ये बात इसके अंदर लिखित है। निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार राजवंश की सैन्य शक्ति और समृद्धि का उल्लेख किया दोस्तों? कौन था शासक जिसने सैन्य समृद्धि और समृद्धि का उल्लेख किया? तो वो हो जाएगा सुलेमान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुलेमान हो जाएगा आपका राइट आंसर। किस प्रतिहार राजा के काल में प्रसिद्ध ग्वालियर प्रशस्ति की रचना करी दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लीजिएगा। तो ये पूछा गया आपसे कौन सा शासक था जिसके समय ये ग्वालियर प्रशस्ति की रचना हुई है, तो वो शासक आपका हो जाएगा भोज प्रथम। भोज प्रथम का मतलब मिहिर भोज हो जाएगा आपका, जिसमें ग्वालियर प्रशस्ति की रचना होती है दोस्तों। भोज प्रथम लगा लीजिएगा इसका आंसर, तो पहला ही ऑप्शन हमारा राइट हो जाता है।
निम्नलिखित में से किस विद्वान ने अग्निकुंड से राजपूतों का सिद्धांत प्रतिपादित किया दोस्तों? अग्निकुंड से कौन से राजपूतों सिद्धांत प्रतिपादित किया है? तो कौन था विद्वान जिसने ये बात बोली थी? ये बात बोलने वाले थे चंद्र वरदाई थे दोस्तों। क्या बोला था इन्होंने कि राजपूतों का जो अग्निकुंड से ये पैदा हुए हैं, चंद्रवरदाई लगा लीजिएगा इसका आंसर। नागभट्ट प्रथम दोस्तों, नागभट्ट प्रथम निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित है? तो नाग नागभट्ट प्रथम का जो संबंध है वो गुर्जर प्रतिहार से हो जाएगा हमारा। पहले दूसरा आंसर इसका राइट हो जाएगा। किस भारतीय विद्वान ने राजपूत को राजपूतों की विदेशी उत्पत्ति सिद्धांत का प्रतिपादन किया दोस्तों? किस राजपूत किस भारतीय विद्वान ने बोला कि ये विदेशी थे दोस्तों? किसने बोला था ये बात? तो वो व्यक्ति थे बोलने वाले डी आर भंडारकर दोस्तों। कौन था जिसने बोला था कि विदेशी हैं? तो विदेशी बोलने वाले थे डी आर भंडारकर गुर्जर प्रतिहार वंश को। इतिहासकार आर सी मजूमदार के अनुसार गुर्जर प्रतिहारों ने कितनी शताब्दी तक अरब आक्रमणकारियों के बाधक का रूप में काम किया दोस्तों? कौन सी शताब्दी थी जिन्होंने ये बाधक के रूप में काम किया? तो वो छठी शताब्दी से लेके बारहवीं शताब्दी थी दोस्तों। प्राचीन राजस्थान में मालवा की शक्ति का केंद्र किस के आसपास केंद्रित था दोस्तों? मालवा का जो केंद्र था शक्ति का वो किसके आसपास केंद्रित था, था वो था आपके जयपुर के आसपास का जो क्षेत्र था, वहां पे मालवा का शक्ति का केंद्र था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर आंसर हमारा राइट हो जाएगा। राजस्थान में प्रतिहार वंश के संस्थापक हरिश्चंद्र की राजधानी थी दोस्तों, तो उसकी जो राजधानी थी वो थी क्या? मंडोर राजधानी थी। याद कर लीजिएगा, आदि पुरुष मूल पुरुष, इन्होंने राजधानी किसको बनाया? मंडोर को 620 में बनाया था। और गुर्जर प्रतिहार का जो वंश की स्थापना भी 620 में मंडोर में करते हैं ये। राजपूतों को हुणों की संतान बताया, किसने बताया हुणों की संतान दोस्तों? वो बताने वाले व्यक्ति थे वी एस सीमत थे, जिन्होंने क्या बताया? राजपूतों को हुणों की संतान बताया। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वी ए सीमत हो जाएगा। प्रतिहार शिलालेख में पदाधिकारियों का उल्लेख यह आता है, क्या आता है? तो वो आता आपका राजपुरुष आता है दोस्तों। पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान गुहिलों की ब्राह्मण उत्पत्ति के सिद्धांत के विरुद्ध था दोस्तों? कौन सा विद्वान है जो बोलता है कि गुहिलों की जो विद्वान गुहिलों की ब्राह्मण उत्पत्ति के सिद्धांत के विरुद्ध था दोस्तों? कौन था व्यक्ति था जो विरुद्ध था? जी एच ओझा दोस्तों, जो कि गुहिलों की ब्राह्मण उत्पत्ति के सिद्धांत के ये विरुद्ध था। महान संस्कृति कवि एवं नाटककार राजशेखर निम्न में से किसके दरबार में संबंधित है दोस्तों? राजशेखर किसके दरबार से संबंधित है ये दोस्तों हमने बात भी कर चुके हैं इसकी। तो महेंद्रपाल प्रथम था, उसके ये उसके ये दरबार से संबंधित हैं।
राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है, इस मत के प्रतिपादक कौन है दोस्तों? राजपूत जो हैं वैदिक आर्यों की संतान है, इसके प्रतिपादन करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो इसके प्रतिपादन करने वाले व्यक्ति कौन थे? गौरी शंकर हीराचंद ओझा हो जाएगा आपका राइट आंसर। प्रतिहार वंश का अंतिम शासक कौन था दोस्तों? प्रतिहार वंश का अंतिम शासक पूछ लिया गया आपसे, तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके। तो इसका जो अंतिम शासक था वो था राज्यपाल दोस्तों। कौन था? राज्यपाल जो अंतिम शासक था दोस्तों, कन्नौज का अंतिम गुर्जर शासक। नागानंद रत्नावली एवं प्रियदर्शिका के लेखक कौन है दोस्तों? नागानंद रत्नावली एवं प्रियदर्शिका के लेखक कौन है? बाणभट्ट, विशाखदत्त, वात्सायन या हर्षवर्धन दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हर्षवर्धन हो जाएगा आपका राइट आंसर। आभानेरी तथा राजौरगढ़ के कलात्मक वैभव किस काल के हैं? तो वो किस काल के हैं दोस्तों? वो भी आपके काल हो जाएगा गुर्जर प्रतिहार काल के वो हैं, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट। पहला क्वेश्चन आपका, पहला आंसर आपका सही हो जाएगा। गुर्जर प्रतिहार शासक इस नाम से भी जाने जाते हैं दोस्तों। किस नाम से जाने जाते हैं गुर्जर प्रतिहार? वो जाने जाते हैं अग्निकुंड राजपूत जाने जाते हैं दोस्तों। अग्नि से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है, तो अग्निकुंड राजपूत जाने जाते हैं। कौन? गुर्जर प्रतिहार, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आबू के परमारों की वैभव युक्त राजधानी थी, तो कौन सी वैभव युक्त राजधानी है आबू के परमारों की? तो वो हो जाएगा आपका चंद्रावती हो जाएगा। कौन कौन सा आंसर हो जाएगा? डी नंबर आंसर हमारा सही हो जाएगा आपका। प्रख्यात चीनी इतिहासकार ह्वेनसांग राजस्थान के किस शहर में रुके थे दोस्तों? किस शहर में रुकते हैं? भीनमाल, घड़साना, सरवाड़ व रेवदार। तो वो भीनमाल जालोर में जो स्थान पड़ता है वहां पे ह्वेनसांग आते हैं। हमने ह्वेनसांग के बारे में बात कर ली, ये चीनी यात्री थे दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसकी एक पुस्तक पूछी जाती है हर बार एग्जाम में, वो थी सी यू की, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा भीनमाल में रुके थे सबसे पहले। किस राजा के वंशज गुर्जर प्रतिहार कहे जाने लगे दोस्तों? किस राजा के वंशज थे जो गुर्जर प्रतिहार कहे जाने लगे थे? तो वो थे कौन? नागभट्ट द्वितीय थे दोस्तों, जिनके वंशज क्या जाने जाते हैं? गुर्जर प्रतिहार के नाम से जाने जाते हैं। निम्न में से किस स्थान पर गुर्जर प्रतिहारों का शासन नहीं माना गया दोस्तों? इनमें से आपको स्थान बताना है जहां पे गुर्जर प्रतिहारों का शासन नहीं रहा है। कौन सा स्थान है दोस्तों? तो बड़ौच, बड़ौच में रहा है, जालोर, जालोर में भी रहा है, मंडोर में भी रहा है, तो कहाँ नहीं रहा है? वो नहीं रहा सिरोही के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिरोही हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिहार एवं पाल शासकों पर अपनी विजय की खुशी में ध्रुव ने गंगा व जमुना के चिन्हों को सम्मानित किया दोस्तों। राष्ट्रकुल चिन्ह में, चोला कुल चिन्ह में, चंदेल कुल चिन्ह में या पाल कुल चिन्ह में दोस्तों? तो आपका राष्ट्रकूट कुल चिन्ह में इनको शामिल किया गया है। गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया दोस्तों? गुर्जरों को पूछा गया है किस ने पराजित किया। तो वो पराजित करने वाला व्यक्ति थे कहाँ के? प्रभाव प्रभाकर वर्धन था दोस्तों, उन्होंने गुर्जरों को पराजित किया था दोस्तों। गुर्जर प्रतिहार पाल एवं राष्ट्रकूट शासन केंद्र या राजतंत्र नहीं थे दोस्तों, ये बात सही है क्या? ये बात बिल्कुल गलत है। गुर्जर प्रतिहार पाल एवं राष्ट्रकूट शासन केंद्रीय राजतंत्र थे दोस्तों, क्या थे? वो थे। तो ये जो बात लिखी हुई है वो बिल्कुल गलत बात है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी आंसर हो जाएगा। जोधपुर के निकट ओसिया के मंदिरों का समूह है जिसकी देन है वह है दोस्तों। तो ओसिया के जो मंदिरों की जो देन है वो कौन से हैं? वो प्रतिहार हो जाएंगे आपके राइट आंसर इसका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, संस्कृत कवि राजशेखर किसके दरबार में था दोस्तों? संस्कृत कवि पूछा गया राजशेखर वो किसके दरबार में था? तो राजशेखर से ये क्वेश्चन मैंने पूछ लिया आपसे, तो वो किसके दरबार में थे? वो महेंद्रपाल प्रथम के दरबार में था। अगला क्वेश्चन, आदि वराह की उपाधि से जिस राजपूत शासक ने धारण की है वो है आदि वराह की उपाधि दोस्तों किसे दी गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन जाता है आदि वराह की उपाधि से। तो आप बताइएगा मुझे आदि वराह की उपाधि किसे दी गई है? तो आदि वराह की उपाधि जो है वो आपके कौन है? एक प्रभास की वो उपाधि इनको है, तो वो आप बता सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मिहिर भोज। आदि वराह का दोस्त विष्णु का प्रतीक माना जाता है, विष्णु का प्रतीक है इसका अर्थ, तो इसका जो आंसर हो जाएगा मिहिर भोज हो जाएगा, आदिवराह की उपाधि वाला शासक हो जाएगा। प्रतिहार शासक महेंद्रपाल प्रथम एवं महिपाल का दरबारी कवि कौन था दोस्तों? तो वो हो जाएगा आपका राजशेखर हो जाएगा, राइट आंसर आपका राजशेखर हो जाएगा, सी नंबर आंसर हमारा सही। प्रतिहार शासकों में रोहिल दित्त के नाम से जाना जाता था, कौन सा था जिस नाम से जाना जाता था दोस्तों? वो आपका आंसर हो जाएगा हरिश्चंद्र, इस नाम से भी जाना जाता था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, चीनी यात्री जिसने भीनमाल की यात्रा की थी दोस्तों, कौन था भीनमाल की यात्रा करने वाला? तो हमने बात भी कर चुके हैं इससे पहले, तो हवेन सांग था चीनी यात्री जिसने भीनमाल की यात्रा करी थी दोस्तों। हवेन सांग, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, चीनी यात्री था, नीति का पंडित भी कहते हैं इसको, यात्रियों का राजकुमार भी कहते हैं दोस्तों। इन्होंने नरभट्ट के लिए बोला था पेलो पेली शब्द, जो इसका अर्थ होता है शक्तिशाली दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा हवेन सांग हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस अभिलेखों में प्रतिहार गुर्जर कहा गया है? किस अभिलेख हैं जिनमें, कौन से अभिलेखों में क्या गया है प्रतिहार गुर्जर कहा गया है इनको? तो कौन सा अभिलेख है जिसमें ये कहा गया है? नीलकुंड, नीलकुंड है दोस्तों, इसमें कहा गया है, राधनपुर में भी कहा गया है, देवली में भी कहा गया है, कुराड़ में भी कहा गया है। तो ये इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों सभी हो जाएगा, उक्त सभी में ये चीज़ कही गई है इनको। किस प्रतिहार गुर्जर वंश के शासक के समय त्रिकोणात्मक संघर्ष समाप्त हुआ दोस्तों? तो समाप्त पूछ लिया अभी की बार दोस्तों, शुरू भी पूछा था मैंने, शुरू किसके समय हुआ तो और समाप्त किसके समय हुआ है? तो समाप्त किसके समय होता है? वो होता है नागभट्ट सेकंड के समय ये त्रिकोण त्रिकोणात्मक संघर्ष समाप्त हो जाता है।
तो दूसरा नंबर जो ऑप्शन हमारा वो सही हो जाएगा। प्रतिहार वंश में किस शासक को पितृहंता कहा जाता है दोस्तों? पितृहंता कहने वाला कौन था शासक जो पितर अपने पिताजी की हत्या कर दी दोस्तों? तो वो शासक था आपका मिहिर भोज हो जाएगा। कौन हो जाएगा? मिहिर भोज आपका हो जाएगा पितृहंता के रूप में। मिहिर भोज हर एक कवि को प्रत्येक श्लोक पर एक लाख मुद्राएं प्रदान करता था। यह कथन किसका है दोस्तों? वो एक श्लोक पर एक लाख मुद्राएं देता था, यह बात किसने कही थी दोस्तों? यह बात कही थी सुलेमान ने कही थी। किसने कही थी यह बात? सुलेमान ने यह बात कही थी दोस्तों। आज का जो क्वेश्चन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, ये सुन लीजिए क्वेश्चन। मौर्य प्रशासन में कृषि अधीक्षक को क्या कहा जाता था दोस्तों? इसका जो आपको आंसर देना है वो देना आपको किसमें? कमेंट बॉक्स में देना है। आपको क्वेश्चनों का स्तर कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके बता दीजिएगा। जो दोस्त नए जुड़े हैं, जो नए मित्र जुड़े हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सारे दोस्त वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए अंत तक थैंक यू, धन्यवाद, thank you so much, bye bye.